जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो रहने वाली है अगेन tata Safari पे, क्योंकि उसका बेस मॉडल स्पाई करा गया है अहेड ऑफ रिवील टुनाइट। आज शाम तक यानी कि सात साढ़े सात बजे तक Tata will officially reveal the 2021 Tata Safari, but ये स्पाई करी गई है, the base variant has been spotted. आप देख सकते हैं बेस वेरिएंट में आपको फॉग लैंप्स नहीं मिलेंगे, हालांकि projector headlamps and as well as LED day time running lights and turn signals भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। एंड अगर हम साइड प्रोफाइल के बारे में बात करें अब, तो साइड प्रोफाइल में भी आप देख पा रहे हैं इसके जो टायर्स हैं एंड अलॉय व्हील्स हैं that seem to be 17 inches, और ये वही वाले टायर्स देखने को मिलते हैं इसमें जो पुरानी वाली टाटा सफारी स्टॉर्म में भी हमें देखने को मिलते थे। And to give it a you know rugged type of feel, थोड़े off road type of tyre steel wheels इसमें आपको देखने को मिलते हैं। बाकी इंटीरियर की भी इमेजेस साथ में लीक हुई हैं। इंटीरियर में आपको बेस मॉडल का दिखाना चाहूँगा। This is the total base end variant. तो आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन के सामने बेस वेरिएंट में आपको मिलेगा all black interior, manual air conditioner, no audio और cruise controls on the steering wheel. Steering wheel आपको हालांकि सेम ही मिलेगा देखने को, एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको एनालॉग वाला ही देखने को मिलेगा। इसका जो म्यूजिक सिस्टम है that will be a normal I think two din music system with aux, Bluetooth and USB sort of, क्योंकि इसमें टच स्क्रीन तो नहीं देखने को मिलेगी, just a normal LCD display इसमें आपको देखने को मिलेगा। बाकी अगर हम साइड मिरर्स के बारे में बात करें तो साइड मिरर्स भी आपको इसमें इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल या फोल्डेबल नहीं देखने को मिलेंगे। Everything will be manual and of course power windows तो हम एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं, क्योंकि अगर इसका बेस एंड वेरिएंट के भी प्राइस के बारे में बात करें so that would cost around 12 to 13 lakh ex showroom. So जी हाँ, कॉस्टली तो रहने वाली है because of the size and the taxes on it. So अगर हम रेयर सीट्स के बारे में बात करें, रेयर सीट्स कुछ ऐसी दिखेंगी क्योंकि इसमें मिलेगी fabric seats. As you can see black interior के साथ ऑफ कोर्स आपको थोड़ी सी ग्रेइश टाइप में फैब्रिक सीट्स देखने को मिलेंगी। Overall the car look spacious from the rear seats as well. बाकी फ्रंट सीट्स के बारे में बात करें, फ्रंट सीट्स कुछ ऐसी दिखेंगी and you can see the whole dashboard profile all black देखने को मिलेगा। Whereas in top end variants you will get black and white interior, जो एक टाइप से जल्दी डर्टी भी हो जाएगा। एंड अगर हम इस इंटीरियर के बारे में बात करें तो ठीक लग रहा है, हालांकि ये भी टेस्ट म्यूल है तो इसमें काफ़ी चीज़ें मिसिंग भी रह सकती हैं, क्या पता इससे थोड़े ज़्यादा फीचर्स हमें देखने को मिले। एंड अभी ये थोड़ी गंदी सी भी लग रही है due to it is a test mule. So of course थोड़ा सा साफ़ सुथरा सा इंटीरियर तो ऑफ कोर्स इसमें हमें देखने को मिलेगा ही। सो, बाकी इसके इंजन ऑप्शन के बारे में बात करें, इसमें मिलेगा हमें 2 लीटर का क्रायोटेक डीजल इंजन जो हमें हैरियर में भी देखने को मिलता है, हेक्टर में भी देखने को मिलता है, हेक्टर प्लस में भी एंड अपकमिंग जीप कंपस में भी देखने को मिलेगा। बट इसकी जो पावर रहने वाली है that will be 170 PS की। दो ट्रांसमिशन ऑप्शन यानी कि manual and an automatic transmission will also be offered. No four by four on offered, हालांकि ड्राइव मोड्स रहेंगे जैसे कि हमें हैरियर में भी देखने को मिले थे। सो I hope आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी थी तो make sure to give this video big thumbs up, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर देना, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आप सफारी पे सबसे पहले अपडेट्स पा सकें एंड ऐसी कुछ वीडियोस पे भी।
अपडेट सबसे पहले पा सके। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
In the dead of night.